नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम द डायरेक्ट हिट। हरियाणा के चुनाव के नतीजे के बाद शायद rahul gandhi समझ गए कि उन्होंने संविधान इस विषय को छोड़कर कुछ गलती की और फिर से संविधान सम्मेलन में वो सक्रिय हुए हैं और वहीं हुए हैं जहां चुनावी माहौल बना है या जो राज्य में चुनाव होने जा रहे हैं। उन्होंने जो अभी तक अ, संविधान सम्मेलन किए, उसमें चौथा संविधान सम्मेलन कोल्हापुर में किया, जहां महाराष्ट्र में है, जहां चुनाव हो रहे हैं। और अभी पांचवा संविधान सम्मेलन रांची में करने हुआ है, जो रांची के शौर्य स्टेडियम पे हुआ। वो संविधान सम्मेलन भी ऐसे राज्य में है जहां चुनाव होने जा रहा है। rahul gandhi का संविधान सम्मेलन कहीं ना कहीं डायरेक्ट हिट करेगा। संविधान सम्मेलन ही है जिसका काट भाजपा ढूंढ नहीं पा रही है। महाराष्ट्र में भाजपा ने तो ये तय कर लिया कि 50 लाख से ज़्यादा संविधान की प्रतियां वो घर घर जाके बांटेंगे, लेकिन सवाल यही है, गीता की पूजा करने से पुण्य मिलता है या गीता को पढ़ के समझ के उसका उसके ऊपर अ, अमल करने से इंसान की ज़िंदगी सुधरती है। गीता ये पूजा करने का ग्रंथ नहीं, गीता ये समझने का और जीवन में उसको लाने का ग्रंथ है। संविधान भी ऐसा ही है। संविधान प्रति रखने का समय नहीं, संविधान पढ़ के संविधान के अनुसार देश चलता है कि नहीं ये देखना है। क्या संविधान बांटने वाले संविधान के हिसाब से देश चला रहे हैं? और यदि संविधान के हिसाब से देश चला रहे होते तो चुनाव इस देश का सबसे बड़ा पर्व है। इस देश के लोकतंत्र का जो बेसिक रीढ़ की हड्डी है वो चुनाव है, और ये चुनाव जो करवाता है वो चुनाव आयोग है। चुनाव आयोग का निष्पक्ष होना इस देश में निहायत ज़रूरी है, इस देश को लोकतंत्र को बचाने के लिए। और क्या हमारा चुनाव आयोग निष्पक्ष है? क्या हमारे यहाँ चुनाव आयोग में जो नियुक्तियाँ होती है वो निष्पक्ष होती है? क्या उसमें ट्रांसपेरेंसी है? सर्वोच्च न्यायालय ने तो व्यवस्था दी थी, उस व्यवस्था को कूड़े के ढेर में डालते हुए नया कानून ला के ऐसी व्यवस्था बनाई गई कि सरकार जिसे चाहे उसे ही आयुक्त नियुक्त करेगा, और जब सरकार का आयुक्त नियुक्त होगा तो फिर वो विपक्ष की क्यों सुनेगा? और वही हम देखते आ रहे हैं। जो लगातार मशीनों के साथ खेल हो रहा है वो तो आपने देख ही लिया है, लेकिन संविधान के प्रति लगातार ये बात हो रही है कि भाजपा संविधान को चाहती है। आप चाहने से मतलब नहीं है। प्रधानमंत्री जब दूसरी बार प्रधानमंत्री जब बने तो जब वो गए तो उन्होंने बाकायदा सबसे पहले जाके इसमें जब पहली बार प्रधानमंत्री बने तो लोकसभा के सदन के बाहर आके साष्टांग दंडवत उस लोकसभा के सबसे बड़े अ, पंचायत को उन्होंने साष्टांग दंडवत करके अंदर प्रवेश किया। दूसरी बार जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने सेंट्रल हॉल में जो कॉपी रखी हुई थी संविधान की, उसको नतमस्तक होके उसके सामने माथा टिका के आगे गए थे और उनने कहा था कि मेरे लिए संविधान ही सबसे बड़ा ग्रंथ है। यदि आपके लिए संविधान सबसे बड़ा ग्रंथ है तो फिर संविधान की धज्जियाँ बार बार क्यों उड़ती है? संविधान की धज्जियाँ इसलिए उड़ती है कि आप ही के कैबिनेट का एक मंत्री हिंदू जनजागरण की यात्रा निकालता है, जबकि क्या संविधान इसकी परमिशन देता है? लेकिन आपका मंत्री ये काम करता है। हमारे यहाँ सामूहिक जवाब जवाबदेही की बात होती है। मंत्रिमंडल का कोई भी सदस्य कुछ कहे तो उसकी जवाबदेही होती है, लेकिन आपका मंत्री सरेआम हिंदुत्व को इकट्ठा करने के लिए एक रैली निकाल, पूरी रथ यात्रा निकालता है बिहार में, और आप कहते हैं कि उसकी निजी यात्रा होगी, पार्टी को कोई लेना देना नहीं है। ये निजी और पार्टी का ये डिफरेंस जो है वो हेयरलाइन डिफरेंस है। किसी भी राजकीय नेता यदि वो मंत्री है या पार्टी के किसी बड़े संगठन के किसी ओहदे पे है तो उसका कोई प्राइवेट काम नहीं होता। वो जो भी करता है वो उसी पार्टी का माना जाएगा या सरकार का सदस्य है तो सरकार का माना जाएगा। लेकिन अक्सर ऐसी बातें होती हैं। संविधान बदलने की बात कौन कर रहा था? विपक्ष पे बार बार गाड़ा जाता है कि विपक्ष भ्रमित कर रहा था जनता को। नहीं, संविधान बदलने की बात तब हो रही थी 370 पार, क्योंकि इनको लग रहा था कि 300 तो हम आते ही है, 300 हम अपने पुराने लोग लेके आएंगे, 70 60 70 तो मशीनों का खेल हो जाएगा। जैसा कि आरोप है कि उन्यासी सीटों पे जितने वोट गिन डले डले हैं उससे ज़्यादा गिने गए, उसमें से 60 के आसपास सीटें बीजेपी को है। यदि वो 60 माइनस कर दे या 60 300 में प्लस कर दे तो 360 और 370 तक आंकड़ा पहुंचता है। तो भाजपा का कैलकुलेशन गलत नहीं था, ये तो जनता ने नकेल डाल दी और उनको 180 पे ही लाए, और फिर हम मशीनों का साथ बोले तो चार तीन सौ दो सौ चालीस पे सरकार है जो आज बैसाखियों पे खड़ी है। यदि ये 300 पार 370 पार होती तो यकीनन हमारे यहाँ संविधान के नाम पर मनुस्मृति लागू होती, क्योंकि जिस हिसाब से पूरे देश में माहौल है वो कहीं ना कहीं संविधान के बेसिक तत्वों के खिलाफ है। जिस मनुस्मृति की बात करते हैं वह मनुस्मृति जला के ही डॉक्टर बाबा साहेब बाबा साहेब आम्बेडकर ने संविधान कितना श्रेष्ठ है ये बताने का प्रयास किया था। ये संविधान जब लागू हुआ था तो क्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ संविधान के साथ था? और यदि नहीं था तो मजबूरी में यदि साथ में आना पड़ा तो बार बार वो अंदर का उफान मारता है कि जिस दिन हम अपने बलबूते पे आएंगे, पूर्ण दो तिहाई बहुमत से आएंगे, उस दिन संविधान भी बदल देंगे। तो क्या rahul gandhi ने फिर इस इशू को उठाकर फिर लोगों के दिल में हाथ डालने का प्रयास किया? rahul gandhi के ये जो सम्मेलन है, संविधान सम्मेलन, ये सम्मेलन ही नहीं, क्योंकि झारखंड में अब सीट बंटवारे का भी एक मसला है। सीट बंटवारे को लेके जो लगातार जेएमएम कांग्रेस और इसके बीच में हो रहा है, उसमें जेएमएम ने बोल दिया कि कांग्रेस और जेएमएम मिलके 70 सीट लड़ेगी। पिछले बार 74 सीट लड़ी थी, जेएमएम इकतालीस पे और कांग्रेस थर्टी थ्री पे। इस बार यदि जेएमएम और कांग्रेस सत्तर लड़ती है, इसका मतलब चार सीटें जो वो छोड़ रहे हैं वो शायद वामपंथी दलों को जाएंगे। फिर आरजेडी के लिए सात सीटें वैसे भी वो छोड़ रहे हैं। पिछली बार जेएमएम का स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा था, इकतालीस में से वो तीस सीटें जीती थी, लेकिन कांग्रेस ने तैंतीस में से मात्र सोलह। तो कांग्रेस को ये भी देखना है कि यदि वो सीटें जीतने की स्थिति में नहीं है तो जबरिया अपने उम्मीदवार मात्र सीट नंबर बढ़ाने के लिए आप किसी और विपक्ष की सरकार को न्योता दे रहे हैं। लेकिन हर जगह अब इतने सारे लोग पार्टी के हैं, लेकिन फाइनल स्टेटमेंट हर जगह से यही बात आ रही है कि Rahul फाइनल करेंगे, फिर चाहे वो समाजवादी पार्टी के साथ का मसला हो या महाराष्ट्र का मसला हो। महाराष्ट्र में भी कल यहाँ पार्ट बात होने जा रही है, उन्हें आज यहाँ पे एक मीटिंग है, उसमें भी Rahul फाइनल हो, फाइनल करेंगे कि अब फाइनल क्या होगा, क्योंकि कई जगह जो लोकल क्षेत्रीय क्षेत्र है वो अपनी मनीषा के लिए, या कई ऐसे बीजेपी के एजेंट हैं कांग्रेस में, वो बीजेपी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ऐसे खेल करते हैं जैसे कुछ खेल हरियाणा में भी देखे गए। तो कुल मिला के Rahul का रांची जाना, Rahul के साथ जेएमएम की मीटिंग और उसके बाद सीट शेयरिंग फाइनल, फिर Rahul आज यहाँ पे दिल्ली में मीटिंग और दिल्ली में मीटिंग के बाद सीट शेयरिंग फाइनल, ये Rahul का बड़ा रोल है। लेकिन फिर जो डायरेक्ट हिट हम हम कह रहे देख रहे हैं वो हिट ये है कि संविधान फिर से यदि चुनाव में चलने लगा तो फिर बीजेपी के लिए संकट खड़ा होगा। बीजेपी भी इसको बात को जानती है, इसीलिए पचास लाख कॉपी वो महाराष्ट्र में बांटने जा रही है। लेकिन फिर सवाल वही, संविधान घर पे रखने से संविधान माना जाएगा या संविधान में जो लिखी हुई चीज़ें हैं उसको मान के संविधान के अनुरूप राज करके आप संविधान को प्रति आदर व्यक्त करते हैं। आज डायरेक्ट में इतना ही, कल फिर आऊँगा किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिएगा News Launcher.